अस्सलाम वालेकुम students, welcome to my channel Student Life. आज मैं आपके साथ इंग्लिश 101 के लेसन नंबर 31 को डिस्कस करूंगी। इसकी हेडिंग क्या है, राइटिंग पैराग्राफ। अब इसमें वो आपको क्या कह रहे हैं कि जैसे आपने प्रीवियस लेक्चर में पैराग्राफ पढ़ा था my neighbour पे, तो आपने उसमें देखा कि उस पैराग्राफ में थ्री मेजर स्ट्रक्चरल पार्ट थे, ठीक है। टॉपिक सेंटेंस था, सपोर्टिंग सेंटेंस थे और कंक्लूडिंग सेंटेंस था। इसी तरह जब भी आप किसी पैराग्राफ को कंस्ट्रक्ट करने लगते हैं तो उसमें थ्री मेजर पार्ट्स को आपको, उसके अलावा एक गुड पैराग्राफ में और क्या एलिमेंट्स होने चाहिए, यूनिटी और कोहेरेंस। जैसे यूनिटी क्या होती है, सबसे पहले वो यूनिटी के बारे में डिस्क्राइब करें कि यूनिटी क्या होती है कि जब आपने कोई पैराग्राफ का मेन आइडिया लिया, उसका टॉपिक लिया, तो आप उसी को लेके चलेंगे, उसी को उसी को फॉलो करेंगे। जैसे आपने एक टॉपिक लिया ड्रीम्स के ऊपर और आप ये कह रहे हैं कि मैं इसमें इसकी two specific important characteristics discuss करूँगा, तो आपको वही डिस्कस करनी है, ना कि आप इसमें अपना ड्रीम डिस्कस करना शुरू कर दें कि मैंने लास्ट नाइट पे ये ड्रीम देखा था एट्सेट्रा, ठीक है। उसके बाद इसी तरह टीवी के बारे में कि अगर आप टीवी के साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में या बैड इफ़ेक्ट्स के बारे में बता रहे हैं तो आपने वही बताना है, ये नहीं बताने लग जाना कि मैंने टीवी पे ये देखा, ये इस तरह हुआ, ये वो, ठीक है। उसके बाद कोहेरेंस क्या होता है, कोहेरेंस का क्या मतलब होता है, मुताबिकत, यानी जुमलों में हम आहंगी होनी चाहिए, जुमले एक दूसरे से रिलेट होने चाहिए, लॉजिकल होने चाहिए, ठीक है, लॉजिकल ऑर्डर में होने चाहिए। आपका जो आइडिया है वो appropriate transactional words, transitional words को फॉलो कर रहा हो। और उसके बाद जो टॉपिक है उसमें क्या क्या पॉइंट शामिल होने चाहिए, करेक्टरिस्टिक, पोजीशन, प्रैक्टिस, ठीक है, और रिव्यू, यानी आप जो भी उसमें चीज़ें ऐड कर रहे हैं वो प्रॉपर होनी चाहिए। उसके बाद क्या है कि जब आप पैराग्राफ लिखते हैं तो उसके फाइव एलिमेंट्स होते हैं। सबसे पहले क्या है, topic, topic sentences, supporting ideas, topic sentence, supporting sentence, a concluding sentence, unity और कोहेरेंस, ठीक है। टॉपिक सेंटेंस बाज़ दफ़ा जो है आपको अर्ली स्टेजेस पे ही मिल जाता है, जब आप कोई भी लेसन, कोई भी पैराग्राफ पढ़ते हैं तो उसके फर्स्ट सेंटेंस में ही समटाइम आपको टॉपिक सेंटेंस पता चल जाता है, जिससे आपको ये आइडिया हो जाता है कि ये किस चीज़ के बारे में पैसेज है, ठीक है। और टॉपिक सेंटेंस जो होता है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट सेंटेंस होता है पैराग्राफ का, क्योंकि उसने पैराग्राफ को डिस्क्राइब करना होता है कि इसमें क्या चीज़ है आपके लिए। उसके बाद वो क्या कह रहे हैं कि जो टॉपिक सेंटेंस है ये कंप्लीट सेंटेंस होता है जिसमें सब्जेक्ट वर्ब को यूज़ किया जाता है, जो आपको ये बताता है कि आपका पैराग्राफ किस चीज़ पे बेस कर रहा है। उसके बाद क्या टॉपिक सेंटेंस जो होता है वो आपके मेन आइडिया को भी कंट्रोल कर रहा होता है, ठीक है। फर्स्ट आप एक जनरल सेंटेंस से स्टार्ट करते हैं, उसके बाद आप स्पेसिफिक डिस्क्रिप्शन इसकी देते हैं। जैसे कि एग्जांपल यहाँ आपके साथ शेयर की गई है, driving on the motorway requires skill and ability, platinum a precious metal is use for two purposes. इसमें वो क्या कह रहे हैं, आपने ये चीज़ नोटिस की होगी कि ये जनरल स्टेटमेंट्स हैं, इसमें कोई भी स्पेसिफिक डिटेल्स नहीं है। उसके बाद नेक्स्ट क्या है कि टॉपिक सेंटेंस जो है वो सम टाइम अपेयर हो जाता है पैराग्राफ के बिल्कुल स्टार्ट में ही, लेकिन सम टाइम ये आपको पैराग्राफ के लास्ट में भी मिल सकता है। जैसे यहाँ पे उन्होंने आपके साथ एक टॉपिक, एक एग्जांपल शेयर किया, my study table is well organised, I keep ball points, pens and coloured pencils in the top right drawer and so on. अब इसमें क्या है कि इसको आप, जब आपने इस पैराग्राफ को पढ़ा तो आपको पहले ही सेंटेंस में इसका टॉपिक मिल गया कि जो मेरी टेबल है वो वेल ऑर्गेनाइज्ड होती है, ठीक है, my study table is well organized. उसके बाद उसने स्पेसिफिक डिटेल दे दी कि वो कि वो वेल ऑर्गेनाइज्ड कैसे होती है, ठीक है। इसी तरह दूसरी एग्जांपल है आपके साथ, इसमें वो क्या कह रहे हैं कि do you have problems with sleeping by following a single guidelines many sleep problems can be avoided. अब इसमें क्या है, वो क्या कह रहा है कि टॉपिक सेंटेंस जो है वो कभी भी क्वेश्चन मार्क से शुरू नहीं हो सकता। तो इसमें आप फर्स्ट सेंटेंस को आप टॉपिक सेंटेंस नहीं कंसिडर कर सकते। हाँ, जो सेकंड वाला सेंटेंस है जिसमें वो ये बता रहा है कि few single guidelines many sleep problems can be solve, तो ये क्या है, सेकंड सेंटेंस का जो है वो आप उसको टॉपिक कंसिडर कर सकते हैं, ठीक है। अब इसी को उसने एक्सप्लेन कर दिया कि टॉपिक सेंटेंस में अगर come later than the second sentence, कि टॉपिक सेंटेंस जो है वो समटाइम सेकंड सेंटेंस के बाद भी आ सकता है। See if you can find the topic sentence in the following paragraph, कि उसके बाद उसने आपको यहाँ पे पैराग्राफ शेयर किया कि आप इसमें देखें कि आपको टॉपिक सेंटेंस इसमें कहाँ से मिल रहा है, ये किस लाइन में मिल रहा है। उसके बाद उसने यहाँ पे आपको डिटेल में डिस्क्राइब कर दिया कि प्रोबेबली जो इसका थर्ड सेंटेंस है वो बेसिकली पैरा के जो पैराग्राफ का जो टॉपिक है उसको डिस्क्राइब कर रहा है। तो इसमें वो आपको क्या बात कहना चाह रहा है कि ज़रूरी नहीं कि पैराग्राफ का जो टॉपिक है वो स्टार्ट में ही हो, वो मिडल में भी हो सकता है, वो एंड पे भी हो सकता है। उसके बाद एक और एग्जांपल है कंप्यूटर की, तो इसमें भी आप देखेंगे कि इसमें जो लास्ट वाली लाइन है as these forecast suggest the coming decade is likely to be a decade of home computers, ठीक है। तो ये क्या है, ये इसमें लास्ट वाली जो लाइन थी ये इसका आइडिया दे रही है या मेन आइडिया इसका ये हो सकती है। उसके बाद आपके साथ एक क्विक रिव्यू शेयर किया गया कि आपने जो भी पढ़ा है उसकी आपको क्या समझ है। तो सबसे पहले क्या था, topic sentence of a paragraph states था, तो इसका क्या आंसर होगा, मेन आइडिया, ठीक है। उसके बाद है to find the topic sentence of a paragraph look for a general statement true और फॉल्स, तो ये आपका क्या है, ट्रू है, ठीक है, कि आप जनरल स्टेटमेंट की तरफ देखते हैं जब भी आप पैराग्राफ के टॉपिक को फाइंड आउट करना चाहते हैं। उसके बाद क्या है, the supporting details of paragraph are more general than the main idea, तो ये क्या है, ये आपका फॉल्स हो गया क्योंकि जो सपोर्टिंग डिटेल होती है वो जनरल नहीं होती, वो स्पेसिफिक होती है। उसके बाद क्या है, when the main idea is stated in the last sentence of a paragraph it is likely to be a summary, a conclusion, either A और बी। तो इसका क्या होगा, सी होगा, क्योंकि ये समरी भी हो सकती है और ये कंक्लूजन भी हो सकता है। उसके बाद एक ये फोर्थ वाला आपका रह गया, तो टॉपिक सेंटेंस में या फिर इन अ पैराग्राफ, तो इसका क्या है, only once more than once. तो फोर्थ का आपका क्या आंसर बनेगा, बी वाला मोर देन वंस, क्योंकि उसने बताया कि पैराग्राफ में जो मेन आइडिया है वो एक से ज़्यादा बार भी आ सकता है। उसके बाद वो क्या कह रहे हैं कि जब भी आप पैराग्राफ लिखते हैं तो उसमें क्या होता है कि जो मेन आइडिया होता है वो आपका आपकी स्पेसिफिक डिटेल को डिस्क्राइब करता है, जिसमें आपको ये पता चलता है कि आपके रेस्ट ऑफ द पैराग्राफ में क्या चीज़ है। उसके बाद क्या, driving in Lahore requires skill and nerves of steel, living in English speaking country improves the English of a फॉरेन स्टूडेंट और बाकी सब सेंटेंसेस है जिसमें आपको ये बताया है कि पैराग्राफ का जो जनरल सेंटेंस होता है वो क्या होता है। उसके बाद क्या राइटिंग टॉपिक सेंटेंसेस कि आप टॉपिक सेंटेंसेस को कैसे लिख सकते हैं। उसमें वो क्या कह रहे हैं कि टॉपिक सेंटेंसेस ना ही बहुत ज़्यादा जनरल होना चाहिए, ना ही बहुत ज़्यादा स्पेसिफिक होना चाहिए। और उसमें क्या कह रहे हैं कि जब भी आप एक पैराग्राफ लिखते हैं तो उसमें एक मेन आइडिया को लेके चलें, ये नहीं कि आप उसमें एक ही फर्स्ट सेंटेंस में अगर आप उसका मेन आइडिया डिस्क्राइब करें तो आप उसमें दो तीन चीज़ों को ऐड कर दें, तो ये भी आपकी अच्छी लुक नहीं देगा। जैसे उसने यहाँ पे आपको बताया कि Sri Lanka is famous for its temperate climate, its many tea gardens and its ancient temple. इसमें क्या है कि उसने बहुत सारी जो चीज़ें हैं उसने डिस्क्राइब कर दी। अब इसको आपको हर जो उसमें जो जो कैरेक्टरिस्टिक्स आपने बयान किया उसको अलग से एक पैसेज में आपको इसको बतानी पड़ेंगी। उसके बाद क्या प्रैक्टिस राइटिंग टॉपिक सेंटेंसेस के आप एक अच्छा टॉपिक सेंटेंस कैसे लिख सकते हैं। यहाँ पे उन्होंने आपको कुछ सेंटेंसेस दिए हैं, the effect of TV on children, books on travel, gardens etcetera. तो आप देख सकते हैं कि किस तरह एक रेलिवेंट या एक इजी टॉपिक आप बना सकते हैं। उस, उसके बाद इसको एक्सप्लेन कर दिया the effect of TV on children. आपको उसने लिख के बता दिया कि आप इसमें क्या क्या स्पेसिफिक चीज़ें ऐड कर सकते हैं, क्या सेंटेंसेज ऐड कर सकते हैं। बुक्स ऑन ट्रैवल या फिर ट्रैवल बुक्स, इसमें आप देख सकते हैं कि क्या डिटेल उसने दी है। उसने यहाँ पे आपको थोड़ी सी ट्रैवलिंग के बारे में बता दिया और फिर उसमें दो बुक्स के नाम उसने ऐड कर दिए। इसी तरह गार्डन्स के बारे में उसने बता दिया, ठीक है। फिर popular entertainment, the benefit of foreign travel, ठीक है, ये सब उसने आपको लिख के बता दिया कि आप कैसे इसको डिस्क्राइब कर सकते हैं इन अ शॉर्ट फॉर्म। उसके बाद कंक्लूडिंग सेंटेंस के बारे में है कि किसी भी टॉपिक के लिए उसके कंक्लूडिंग सेंटेंस का होना लाजमी है। इसके क्या टू पर्पसेस होते हैं, एक कि ये समरी होती है, आपने इसको फाइनलाइज करना होता है अपने पैसेज को, और ये आपका जो टॉपिक है या जो भी आपका पैराग्राफ है उसको फाइनल कमेंट देता है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपके साथ एग्जांपल्स शेयर की गई हैं जिसमें आप देख सकते हैं कि कंक्लूडिंग सेंटेंसेस को कैसे यूज़ किया गया है और कैसे आप उसको यूज़ कर सकते हैं, ठीक। दोनों में आपको यही एंड पे बताया हुआ है, जहाँ पे इटालियन में लिखा हुआ है कि ये आपके कंक्लूडिंग सेंटेंस हैं। जैसे लास्ट वाले में concluding sentence summarise the main two points not specifically stated in the topic sentence. जो कंक्लूडिंग सेंटेंसेस है वो आपके आइडियाज़, आपके जो पैराग्राफ है उसको बेसिकली समराइज करते हैं। उसके बाद आपके साथ प्रैक्टिस शेयर की गई है कंक्लूडिंग आइडियाज़ की कि आप उनको कैसे लिख सकते हैं। ए और B determining the main idea of each paragraph, add a good concluding sentences, कि आप हर पैराग्राफ के एंड पे अच्छे कंक्लूडिंग सेंटेंसेस यूज़ करें, जैसे आप फाइनली या सम अप और एट लास्ट और इन कंक्लूजन, ठीक है, ये आप इन वर्ड्स से अपने पैराग्राफ को कंक्लूड कर सकते हैं। उस, उसके बाद यहाँ पे आपके साथ प्रैक्टिस शेयर की गई है, पैराग्राफ वन है, टू है, थ्री है, तो इसमें उसने आपको यूज़ करके दिखाया हुआ है कि आप कैसे पैराग्राफ को कंक्लूड कर सकते हैं।
अच्छे तरीके से। सही। उसके बाद यहाँ पे आपको प्रैक्टिस दी गई है, एक होमवर्क दिया गया है कि आप अपने लिए एक प्रैक्टिस करें। आप कोई सा भी एक अच्छा सा टॉपिक चूज़ करें, उसका एक एक जनरल उसका सेंटेंस बनाएं जो उस आपके टॉपिक को सपोर्ट कर रहा है। उसके बाद उसको आप एक्सप्लेन करें स्पेसिफिक डिटेल के साथ, फिर उसको एक अच्छा सा कंक्लूजन दें। जैसे उसने यहाँ पे आपको टॉपिक्स बता दिया अरेंज मैरिजेस के बारे में, पॉपुलेशन एक्सप्लोजन इन पाकिस्तान, कंप्यूटर्स, ठीक है, कि आपको पेपर में भी ये एक्टिविटी आ सकती है। आपका जो इंस्ट्रक्टर है वो आपको कह सकता है कि इस पर मुझे आप पैराग्राफ लिख के दिखाएं, आपको वर्ड्स की रेंज लिमिट भी दे सकता है कि इतने वर्ड्स में आपने इसको डिस्क्राइब करना है। तो आप अपनी प्रैक्टिस के लिए इन पैराग्राफ्स को ज़रूर डिस्क्राइब करें जैसे करें जैसे अरेंज मैरिजेस उसने आपको टॉपिक को तो बता दिया, आप फर्स्ट में अरेंज मैरिजेस का थोड़ा सा इंट्रोडक्शन करवाएं और बाद में उसकी दो तीन खूबियाँ और दो तीन खामियाँ आप इसमें ऐड कर सकते हैं। तो ये आपकी प्रैक्टिस के लिए है, तो आप इसको ज़रूर करें। उसके बाद इसमें इंपॉर्टेंट देखते क्या है, सबसे पहले आपने इसमें देखना है कि इसमें आपके साथ थ्री स्ट्रक्चरल पार्ट्स उसने क्या शेयर किए हुए हैं कि इसमें क्या क्या होने चाहिए, टॉपिक सेंटेंस, सपोर्टिंग सेंटेंस और कंक्लूडिंग सेंटेंस। अब ये जो है इसको आप अंडरलाइन कर लें, ये आपके सब्जेक्टिव में भी आ सकता है, आपसे पूछा जा सकता है कि क्या थ्री स्ट्रक्चरल पार्ट्स इंक्लूड होते हैं और आपका ये क्वेश्चन बन के भी आ सकता है। उसके बाद यूनिटी और कोहेरेंस क्या होता है, इसका आपने कॉन्सेप्ट क्लियर करना है कि यूनिटी क्या होती है और कोहेरेंस क्या होता है। उसके बाद आपके पास इसमें है कि फाइव एलिमेंट्स पैराग्राफ के कौन से होते हैं, इनको आपने देखना है। उसके बाद बाकी सब आपकी प्रैक्टिस है, आपकी प्रैक्टिस के लिए पैराग्राफ्स दिए हुए हैं तो आप इनको ज़रूर पढ़ें। यहाँ पे जो आपके साथ रिव्यू शेयर किया गया है इसके आंसर आप देख लें, क्योंकि ये इसमें से भी कोई आपको शॉर्ट क्वेश्चन या एमसीक्यूज़ में आ सकता है। और बस उसके बाद आपको वहाँ पैसेज आ सकता है कि आप इसका टॉपिक चूज़ करें या इसका टॉपिक आप कैसे लिखेंगे, तो उसको थोड़ी सी आपको प्रैक्टिस होनी चाहिए। आप जैसे जैसे आप पैसेजेस पढ़ेंगे तो आपको पता चलता जाएगा कि टॉपिक कैसे लिखे जाते हैं या किस तरह से चूज़ किए जाते हैं। तो ये था आज का लेक्चर, उम्मीद है आपको समझ आ गया होगा। फिर भी कोई कन्फ्यूजन हो तो आप पूछ सकते हैं। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक ज़रूर करें और शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट को फ़ायदा हो सके। और मेरा ब्लॉग है उसको आप विज़िट कर सकते हैं और फेसबुक और इंस्टाग्राम का पेज है उसको भी फॉलो कर सकते हैं। मुझे दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।